इसी के साथ next caller से बात कर लेते हैं हमारे साथ शरद हैं एहमदबाद से स्वागत शरद आपका नमस्ते जी जी नमस्ते जी नमस्ते जी आप इसके मेरे को मोटापा है और वजन ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा लगती है अच्छा एज बताईए फिफ्टी फाई और कोई रोग तो नहीं इसके लागा बीपी है जाब ठीक है और यूरिन नाइट में पाच्चा बाज़ जाना पड़ता है दिन में दस पंदर अबाद हाँ देखिए आप यकीन करें के आप डायबिटीज के बहुत करीब हैं और मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूं जो बहुत आसान भी है और आपको फाइदा भी देगा लेकिन आपको अपना ख्यार लखने की तमन्ना होनी चाहिए ये उम्र रोग आने की उम्र है और देखिए 100-200 ग्राम आप जीरा पीस के रख लीजे जीरा जो किचन में होता है अपनी पत्नी को को ये पीस के दे देंगे और रोग जैतून का सिर्का तीन चम्मच रात को गरम पानी में मिला के पिए और आदा चम्मच ये जीरा पिसाओा आप लिया करें और एक explor volcan कि पांच बार या उससे ज़्यादा गरम पानी पिया करें और एक घंटा पैदल चला करें तो आपका वजन भी कम होगा, डायविटीज कंट्रोल होगी, मुटापा कम होगा और बहुत से रोगों से आपको निजात मिल सकती है वरना ये उम्र बीमारियां आने की है, डायविटीज भी ह हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, तो आप अपना बहुत ख्याल लखिए, मेरा आप से यही इलतमास है, चलिए तो आप अपना ख्याल अगर रखना चाहते हैं, तो आज से ही ये घरेलू उप्चार अपनाने शुरू कर दीजेगा, और एक बात का ख्याल आप सभी को रखना ह कीजिए, फिर धीरे-धीरे करके, आपका कोई भी रोग क्यों ना हो, बड़े से बड़ा रोग आपका दूर हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको सयम रखना होगा, धहरे रखना होगा, क्योंकि 10 साल, 12 साल, 15 साल बहुत होते हैं, और आपको एक ही रोग इतने सालों तक ज हो जाएगा, दुबारा आपको छू तक नहीं पाएगा, तो जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ, सीधा आप लोग देशी नुस्के जानना चाहते हैं, ऐसे जो कि आपके घर से ही जुड़े हैं, तो फोन उठाना है दर्श को लोगों के साथ जुड़े हुए हैं, हकीम जाते हैं, तो इन नंबर्स पर कॉन्टेक्ट करना होगा, जो आप लोगों के सामने, आपकी TV स्क्रीन पर लगतार दिखाया जा रही है, आईए बात कर लेते हैं, नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार, स्वागत है आपका, चलिए लगता है, आप से हमारा संपर्क टूट गया है, आप परिशान बिल्कुल मत होएगा, आप फिर से संपर्क करने की कोशिश कीजिएगा, इसे के साथ नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं, जी नमस्कार, स्वागत है आपका, हलो, हलो, जी TV का मॉल्यूम कम कीजिए, आपकी आवाज हम तक आ रही है, आपको हकीम साहब स सवाल कीजिए सीधा. पुला है ठीक एज और बता दी एज आर सुनी है अर लेटिंग के रस्ता बेबावासीर भी है वो मंग तोड़ा निकला हुआ है ठीक ठीक है अच्छा दिखिए इन तीनों रोगों के लिए आपको एक दवा बताता हूं लिख लीजे आपको आवाज आ रही होगी या तो आप लिख लीजे या मेरी आवाज रिकॉर्ड कर लीजे धनिया धनिया सो गिराम लीजे और सौफ सो गिराम सौट सो गिराम और जीरा सो गिराम और एक नमक आता है कलाउंजी का नमक कलाउंजी का एस्टैक भी कहते हैं इसे नमक कलोंजी भी कहते हैं कलोंजी का एस्टेक भी कहते हैं असान जबान में नमक कलोंजी कहते हैं सो गिराम ये लाइए और इन सब को घर पे पौडर बनाईए ये आपको घर पे पौडर बनाएंगे तो फाइदा करेगा और पिसा पिसा लाएंगे तो मेरी कोई जम्मेदारी नहीं इसको एक गिराम सुबा इस मिश्रन को पौडर को सबका जो पौडर बनेगा और एक गिराम शाम खाना शुरू करेंगे आप देखेंगे कि जिस दिन से आपने इसको शुरू किया उसी दिन से आपको फाइदा शुरू हुआ और कुछ दिन बाद आप मुकमल तोर पर ठीक भी हो सकते हैं चलिए इसी के साथ तिवारी जी हमारे साथ जुड़े हैं राजिस्थान से स्वागत है आपका हाँ मेंड़ नमस्कार हपीर साथ से बात करना था समी का लगने अनका परच बसके जी है तिवारी जी आदा वर्जे बता यह क्या सवाल है है आपको हमारे क्या आँक्व का जो पेसर है पेसर बढ़ा रहता है अदया कि अउनकों में पढ़ा रहता इससे किया आँख जढ़ती है और भी इस सरे की प्रावलम होती है अच्छा और कोई रोग है इसके अलावा आपको नहीं सर और कोई रोग नहीं है बस मतलब यह प्रावलम हाथ पहर रुद्वा सा चैलिंग जिना हाट टाइम्मि बनी रहती है एज बता दीजिए एज चाड़ी साल ठीक है अच्छा देखि कि आ हम और इसको धनिया तै किना रहे है यह भी oso difícil सब सो सो ग्राम ले लिए ना तो गूर्थ Hyun दनिया सो ग्राम गॉन गान मॉरिग और 100 ग्राम सो ग्राम आपको लेना है साउन्फ और सौ ग्राम अल्सी है यह सब 100-100 ग्राम आपने लिख लिया इनको ज्दनियोंख़ मेटि लाएं लाती हैं, बिल्कुल नहीं, सब raw material चाहिए, गौन मौरिंग का असली लेना अक्सर नकली मिलता है, तो ये आप एक एक ग्राम सुबा शाम खाएंगे, और गरम पानी पांच बार पिएंगे, गरम पानी से लें तो बहुत अच्छा है, आप देखेंगें कि ये, जो material आ इसके खतम होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन है, बिल्कुल हकीम साभ इनके लिए कोई दवाई, दवाई, ये घरे विर उसका अच्छा है, ठीक है, और अगर फिर भी काम ना हो तो कैप्सूल पी के ले सकते हैं, ठीक है, तो उससे भी फाइदा मुम्किन है, पतायी सवाल, कोई सबाता है? पहुत मेनदा काम करते हैं हो तो छोड़ś दें और अस्वा गंधा, हल्डी, अल्सी और धनियां अश्वा गंधा, हल्डी, अल्सी, धनियां और गौनस्याः इस सब आपकौ रो मैटेरिल खरीदने पिसा पिसा है नहीं काले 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 केते यह करवा होता है बेशतरी से लोग नहीं जानते हैं मुश्किल से मिलता और नकली भी मिल जाता तो यह असली लेना इन सब को पॉडर बनाकर एक गिराम सुबा एक गिराम शाम बच्चे को खिलाए मुझे उम्मीद है कि चंद हफ्तों में आपका बच्चा तंदृस्त होने की उम्मीद है चलिए उसी के साथ रे रिखा सवाल कीजी अपना जी मैं आप से मुखातिब हूं बताईए क्या सवाल रिखा जी मेरे ना मेरे हजमन को ना प्रोस्टेड है लेकि यह जो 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 ना अल्टरसम में शो जो जो ए वो कर रहे हैं कि नॉर्मल और साइड में है एज बता दीजे भाई की एज बताईए प्रोस्टेड है उनको अभी थोड़े दिन में आया है प्रोस्टेड है तो प्रोस्टेड करना उसका साइड में है ठीक है मैं समझ गया जी रेखा जी आपसे कहना चाहूंगी उनके उम्र बता दीजे 70 और दीजे आपके पती सेहतमन जिंदगी गुजार सकते हैं लेकिन उनको एक नस्खा आप बना के दे दें और वो उसका एक गिराम सुबर शाम खालिया करें वो सेहतमन जिंदगी वो लोग जिनको ये प्रोस्टेड की पिशाप की परिशानी है पेट की गैस की एसिडिट की परिशानी है उन सब के काम आता है ये बहुत खास नस्खा है और बहुत आसान है देखिए एक चीज आती है धनिया आप जानते हैं महिलाएं सब जानती है धनिया सौफ सौट धनिया सौफ सौट और अलसी धनिया पिर कहता हूं आपको कभी समझ में आए धनिया सौफ सौ अलसी 100-100 ग्राम खरीदें और नमक कलोंजी एक एक सौल्ट आता है जिसे एस्टेक भी कहते हैं कलोंजी का एस्टेक नमक कलोंजी भी 100 ग्राम इसमें मिलाएं इस सब मैटेरियल को घर में पीसें बाहर का पिसावा निलाना और एक एक ग्राम सुबा शाम खाने के बाद अपने हजबेंड को देंगे या जिसको भी ये तकलीफे होंगी तो उनका ठीक होना मुमकिन है अगले कॉलर है राजविंद नौइडा से हमारे साथ स्वागत है आपका नमस्कार जी जी नमस्कार अकिम जी जी आदाव जे जनाब बताईए क्या सवाल है किम जी मेरे उमर्ट पैत होती है हार्ट बीट हार्ट बीट चेक कराया आपने कभी है हार्ट की कितनी धड़कन आती है पल्स कितनी आती है कुछ बताया डॉक्टर ने कितना ब्रेट पेशर रहता है हलो राजंदर जी सुन पा रहे हैं अच्छा देखिए राजंदर जी आपकी उमर 45 साल आपने बताई इस उमर से रोग शुरू हो जाता है दिल का चाहे आदमी को पता हो या ना हो इसमें दो तीन रोग होते हैं सबसे पहले तो खून गाड़ा होने लगता है 45 साल में हर किसी का यह कुद्रती सिस्टम है तो हर 45 साल 40 साल के आदमी को खून पतला करने के लिए गजाएं खाएं या दवाएं खाएं और एक बहुत आसान इसका मैं बताता हूं अक्सर और वो यह है कि किसी को दिल का कोई भी रोग हो बलेड पेशर का कालिस्टॉल बढ़ जाता है यहां त दलने की लिस्टेंड दलने की भी नौबत है हर्ट ब्लॉकिज हो गया है रगों में चर्बी भर गई है यह रोग सामने आते हैं इस उमर में या इसके बाद तो वो भी ठीक होना मुम्किन है बड़ा असान उसका है लीमू का रस एक लीटर अद्रक का रस एक लीटर और लह सुबा और शाम नाश्टे के बाद और खाने के बाद पिया करें पानी पिया करें गरम हूप पानी पिया करें पैदल चला करें हूप तो ऐसे रोगियों का ठीक होना उमकिन है चले नेक्स्ट कॉलर है सुनीता लुदिहाना से हमारे साथ स्वागत है सुनीता आपका नमस्कार जी जी आदाब सुनिता जी बताईए क्या सवाल है हां जी मेरे हस्पर्न उना शुगर उना शुगर बहुत जाला बाद जन दी है ते चक्कर भी आंदे है पैर भी सुनना है चीके कितनी एज है भाई की उनकी बैंट साल दी है पैंसेट साल जी अब चीके देखिए मैं सही पहुचाना अच्छा देखिए एक बड़ा आसान प्रस्का है और वो यह है कि जैतुन को लोग जानते हैं जैतुन का ऑईल अक्सर लोग इस्तमाल करते हैं रईस लोग तो जैतुन का ऑईल में खाना बनाते हैं लेकिन यह नहीं लेना जैतुन का एक सिरका भी आता है जैतुन का सिरका यानि यह मुश्किल से मिलता है असली ले ले और तीन चम्मश सुबा तीन चम्मश शाम नाश्ते के बाद पानी से पानी में डाल के ले या सबजी सालन में मिला कि रहें चोटे चाय के चम्मे तो उनकी बड़ी शुगर कंट्रोल रहेगी और बहुत सहत मन्द जिंदगी गुजार सकते हैं वो भी दवा कहाएं जो खाते हैं लेकिन वो जरूरत के मताबिक अगर आजाएगी अगर आप ये दवा भी साथ में लेते हैं और उनके पार्ट की बड़ी जो में पार्ट को नुक्सान देती है टाइबटीज उससे भी उनको फाइदा रहेगा